दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ इतनी अच्छी दबा आपको पास है ऐसे ही कुछ और दबाएं बताओं आपको जो आपके ही घर में हैं आपको अगर बहुत गंबीर सिर्दर्द होता है माई क्रेंटी इस्थिति अच्छी दबाएं गर में हैं मैती का दाना आदा चंग मैती दाना रात को पानी में भिवो दीजे रात पर उसको रखिए सुगे मैती दाने को चबा के खाईए और पीछे से पानी पी लिए ये सिर्दर्द भी चीद कर देदा है और एक अच्छी दबाएं सिर्दर्द की गाय का देशी घी नाक में एक एक भूम डालकर रात को सोना देशी गाय का घी हलका गरम करिए और रात को नाक में एक एक भूम डालकर सो जाएए इससे भी सिर्द के सभी तरह के दर्द चीख होते है और देशी गाय का घी जब आप नाक में डालेंगे तो इससे सिर्दर्द चीख होता है ये तो एक बीमारी है और एक बीमारी इससे ठीक होती है जिनको नाग से अक्तर खून निकलता है और जिनकी नक्सीर की बीमारी है नाग पड़ जाती है खून निकलता है उनकी बीमारी भी यही देशी कायते ही से ठीक होती है और एक बीमारी इससे ठीक होती है जो लोगों को रात में नीद नहीं आती और विस्तर पे करबटें बनलते रहते हैं उनकी नात में गाई का धी डाल के सो ये बहुत अच्छी नीद आता है और एक बीमारी इससे चीक होती है जिन लोगों की अक्सर नात बंद हो जाती है और भू से सांस लेते हैं उनकी नात में देशी गाई का धी डालिये तो नात से एक दम खुन जाती है और एक बीमारी इससे चीक होती है कोई लोग रात को सोते समय नात से बहुत आवाज करते हैं खर्राटे लेते हैं सोने वाला तो मस्त सोता है उसका पडोसी विचारा परेशान होता है तो जिनको खर्राटे आने की बीमारी है जिनकी नात बज़ती है उनकी अपनी देशी गाईगा भी डालिये हमका घरम करके हमेशा के लिए नात बज़ना बहुंद हो जाएगा इतनी अच्छी दवा है और एक बीमारी में ये दवा काम आती है कि जब किसी को सर्दी हो नजला हो बार बार सर्दी हो बार बार नजला हो नाक से छीक आती हो नाक से बार बार पानी निकलता हो ऐसे सभी लोगों को कहिए कि वो देशी गाईगा घ्जी नाक में डाल के सोई छीके आना बंद होगा नाक से पानी आना बस्दोगा और नाक की कई वीमारियां चीदोगा अब देशी गाय का घी कहां से मिलेगा आप देशी गाय का गूर भरी दिये दूद को दही बनाईए दही से मक्खन निकालिए मक्खन को गरम करिए फिर जो घी बनेगा ये गी नाक में लाइए ये गी काम का आप दिल्टों में बहुत सारी माते मलाई से गी निकालती है वो अच्छा तरीका नहीं है पहले दूद को गरम करके दही जमाए दही का मठा बनाए उससे मक्खन निकले मक्खन को गरम करके गी बने वही ही अच्छा तो आपकी बहुत बीमारियों में ये काम होता दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइप, कमेंट और शेयर करें और हाँ हमारा एंडरोइड एप डाउनलोड करना ना भूले